नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Pramod Kumar, आप देख रहे हैं YouTube channel SSC Pramod GK GS। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये टॉपिक। तो देखिए दोस्तों, प्रश्न नंबर एक, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह सौ छियानवे का अधिवेशन निम्नलिखित में से किसके लिए विख्यात है? इसका जो पहला ऑप्शन है वह पहली बार राष्ट्रगान गाया गया था। नेक्स्ट दूसरा ऑप्शन है वो है पहली बार राष्ट्रीय गीत गाया गया था। नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है पहली बार तिरंगा लहराया गया था। और नेक्स्ट जो चौथा ऑप्शन है वो इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका सही जवाब है पहली बार राष्ट्रीय गीत गाया गया था। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है दो, सुरेंद्र नाथ बनर्जी के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? इसका पहला ऑप्शन है वह है इंडियन नेशनल एसोसिएशन के सह संस्थापक थे। दूसरा ऑप्शन है वे है कलकत्ता के रिपन कॉलेज के संस्थापक थे। नेक्स्ट तीसरा ऑप्शन है उन्होंने राष्ट्रीय चेतना के कॉन्सेप्ट के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट चौथा ऑप्शन है उन्होंने आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर साधारण ब्राह्मणों समाजों की स्थापना की। और इसका सही जवाब है उन्होंने आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर साधारण ब्राह्मणों समाज की स्थापना की। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है तीन, पूना समझौते के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? पहला ऑप्शन है यह समझौता जवाहरलाल नेहरू और अंबेडकर के। नेक्स्ट जो इसका दूसरा ऑप्शन है के बीच हुआ था। नेक्स्ट दूसरा जो इसका ऑप्शन है वह है इसके तहत वंचित वर्ग ने संयुक्त मतदाता समूह में रहने का फैसला किया। नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है प्रांतीय विधान पालिकाओं में वंचित वर्ग को सीट आरक्षित की गई। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वह है इसके द्वारा सिविल सेवाओं में वंचित वर्ग को समुचित प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया। और इसका जो सही जवाब क्या है? और इसका सही जवाब है यह समझौता जवाहरलाल नेहरू और अंबेडकर के बीच हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है चार, इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग का मुख्यालय भारत के किस राज्य में स्थित है? इसका जो पहला ऑप्शन है वह है तमिलनाडु में। नेक्स्ट जो इसका दूसरा ऑप्शन है वो है केरल में। नेक्स्ट इसका जो तीसरा ऑप्शन है वह है उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है जम्मू कश्मीर में। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है तमिलनाडु में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है पाँच, साइमन कमीशन किस वायसराय के कार्यकाल के दौरान भारत आया था? इसका जो पहला ऑप्शन है वह है लॉर्ड इरविन। नेक्स्ट जो इसका दूसरा ऑप्शन है वो है लॉर्ड जेम्स फोर्ड। नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है लॉर्ड वेलिंगटन। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वह है लॉर्ड लिनलिथगो। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है लॉर्ड इरविन। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है छः, मुस्लिम लीग के किस अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना ने बांटो और छोड़ो का नारा दिया था? इसका जो पहला ऑप्शन है वह है लखनऊ अधिवेशन 1931 में। नेक्स्ट जो दूसरा ऑप्शन है वह है कराची अधिवेशन 1933 में। नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वह है लाहौर अधिवेशन 1940 में। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वह है कराची अधिवेशन 1943 में। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है दोस्तों वो है कराची अधिवेशन 1943 में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है सात, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने 23 मार्च 1940 को किस स्थान पर पाकिस्तान प्रस्ताव पारित किया था? पहला ऑप्शन है कराची, दूसरा ऑप्शन है हैदराबाद, तीसरा ऑप्शन है लाहौर, नेक्स्ट जो चौथा ऑप्शन है वो है लखनऊ। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है लाहौर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है आठ, महात्मा गांधी ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर हरित पुस्तिका जारी की थी? इसका जो पहला ऑप्शन है वो है कलकत्ता, दूसरा ऑप्शन है सूरत, तीसरा ऑप्शन है राजकोट, नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है साबरमती। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका सही जवाब है दोस्तों राजकोट। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है नौ, साबरमती आश्रम की स्थापना महात्मा गांधी ने कब की थी? पहला ऑप्शन है 1910 में, दूसरा ऑप्शन है 1912 में, तीसरा ऑप्शन है 1915 में, नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है 1918 में। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है 1915 में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है दस, कर्नाटक के नगरों में विजयनगर साम्राज्य का सबसे स्मारक कौन सा है? इसका जो पहला ऑप्शन है वो है गुलबर्गा, नेक्स्ट जो दूसरा इसका ऑप्शन है वो है बेलगाम, नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है गदक, नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है हम्पी। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है हम्पी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है ग्यारह, चौरी चौरा की घटना के बाद कौन सा आंदोलन बंद किया गया? इसका जो पहला ऑप्शन है वो है सविनय अवज्ञा आंदोलन, नेक्स्ट जो दूसरा ऑप्शन है वो है असहयोग आंदोलन, नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है भारत छोड़ो आंदोलन, नेक्स्ट जो चौथा इसका ऑप्शन है वो है खेड़ा सत्याग्रह। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है असहयोग आंदोलन। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है बारह, निम्नलिखित में से किस आध्यात्मिक गुरु का बचपन का नाम गदाधर चट्टोपाध्याय था? इसका जो पहला ऑप्शन है वह है स्वामी विवेकानंद, नेक्स्ट जो इसका दूसरा ऑप्शन है वह है रामकृष्ण परमहंस, नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है श्री अरबिंदो, नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वह है स्वामी प्रभुपाद। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है रामकृष्ण परमहंस। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है तेरह। महात्मा गांधी ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में एक बार अध्यक्षता की? पहला ऑप्शन है अमरावती, नेक्स्ट जो इसका दूसरा ऑप्शन है वो है बेलगांव, नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है नागपुर, नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है कराची। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है बेलगांव। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है चौदह। जहांगीर निम्नलिखित में से किसे इंग्लिश खां कहता था? इसका जो पहला ऑप्शन है वो है थॉमस रो, नेक्स्ट जो दूसरा है वो है विलियम हॉकिंस, नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो है हेनरी मिल्टन, नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वह है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है दोस्तों वो है विलियम हॉकिंस। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है पंद्रह। गवर्नर जनरल लॉर्ड एलिनबोरो के कार्यकाल में किस अधिनियम के द्वारा दासता को गैर कानूनी घोषित किया गया? इसका जो पहला ऑप्शन है वह है अधिनियम छः, नेक्स्ट दूसरा ऑप्शन है वह है अधिनियम पाँच, नेक्स्ट अधिनियम है तीन, नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वह अधिनियम आठ। तो दोस्तों इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है दोस्तों वो है अधिनियम पाँच। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है सोलह। अठारह सौ इकतीस में इंडियन मिरर समाचार पत्र का संपादन व प्रकाशन किसने किया? इसका पहला ऑप्शन है अमिताभ घोष, नेक्स्ट दूसरा है रविंद्रनाथ टैगोर, नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वह है सुमित गांगुली, नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है मनमोहन घोष और देवेंद्र नाथ टैगोर। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है मनमोहन घोष और देवेंद्र नाथ टैगोर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है सत्रह। राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब की गई थी? इसका जो पहला ऑप्शन है वो है 9 अगस्त 1960 को, नेक्स्ट जो दूसरा ऑप्शन है वो है 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को, नेक्स्ट जो तीसरा ऑप्शन है वो है 15 सितंबर उन्नीस सौ अंठावन को, नेक्स्ट जो चौथा ऑप्शन है वो है 29 अगस्त 1960 को। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है अठारह। इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना कलकत्ता में किसने की थी? इसका जो पहला ऑप्शन है वो है द्वारका नाथ टैगोर, नेक्स्ट जो इसका दूसरा ऑप्शन है वो है सुरेंद्र नाथ बनर्जी, नेक्स्ट जो तीसरा ऑप्शन है वो है प्रसन्ना कुमार टैगोर, नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वो है देवेंद्र नाथ टैगोर। तो दोस्तों इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है सुरेंद्र नाथ बनर्जी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है उन्नीस, आनंद मठ के लेखक कौन है? इसका जो पहला ऑप्शन है वो है बंकिम चंद्र चटर्जी। नेक्स्ट जो इसका दूसरा ऑप्शन है वो है रविंद्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट जो तीसरा इसका ऑप्शन है वो है राजा राम मोहन राय। नेक्स्ट जो इसका चौथा ऑप्शन है वह है बाल गंगाधर तिलक। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है बंकिम चंद्र चटर्जी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर है बीस, गांधी इरविन समझौते पर कब हस्ताक्षर किए गए? इसका जो पहला ऑप्शन है वह है पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस। नेक्स्ट जो दूसरा ऑप्शन है वह है छः मार्च उन्नीस सौ इकतीस। नेक्स्ट जो इसका तीसरा ऑप्शन है वो सात मार्च उन्नीस सौ इकतीस। नेक्स्ट जो चौथा इसका ऑप्शन है वह है आठ मार्च उन्नीस सौ इकतीस। तो इसका सही जवाब क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है ए, पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस। इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।